आज हम red sauce पास्ता बनाने जा रहे हैं इसे अल अराबियातर पास्ता भी कहते हैं बहुती इजी रेसिपी है ये फ्रेंड्स वेल्कम टू मैं चैनल और यदि आप मेरे चैनल पे नए हैं तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दीजे साथ ही बेला एकन भी प्रेस कर दीजे सबसे पहले हम एक कढ़ाई में दो कप पानी को ढखकर हाई फ्लेम पर अच्छा बॉयल आने तक उबालेंगे पास्ता की red sauce बनाने के लिए मैंने तीन लाल टमाटर लिए हैं medium size और दो कश्मीरी लाल मिर्च लिए हैं टमाटर में हैं हम इस तरीके से कट लगा लेंगे इनके पार्ट हिससे अलग नहीं करने हैं तीनों टमाटर में आप इसी तरीके से कट लगा लीजे और ये जो मिर्ची हैं लाल मिर्च इन्हें तोड लीजे अगर कम तीका पसंद करते हैं तो आप इनके बीच निकाल दीज पानी में अच्छा उबाल आ गया है, अब मैं इसके अदर दो कप ये पैने पास्ता है ये अड़ करूंगी. ये पास्ता आपको किसी भी जर्नल स्टोर पर बड़े असानी से मिल जाता है, तो ये मैंने दो कप लिया है, इसे मैं इसी उबाल पर उबालूंगी, और साथी मैं एक टीस्पून इसके अंदर नमक डालूँगी और एक टीस्पून इसके अंदर मैं तेल डालूँगी तेल रिफाइंड ओयल या ओलिव ओयल आप ले सकते हैं काम आसान करने के लिए मैं यह जो टमाटर है इने भी उबालने के लिए इसके अंदर एड कर दूँगी और को भी निकाल लीजिए और ठंडा होने दीजिए पास्ता को पकने में 10 मिनिट या ज्यादा ज्यादा 12 मिनिट लगेंगे तो इससे ज्यादा हमें नहीं उबालना है अभी मैं थोड़ा ये चैक करके देख रही हूं ये पास्ता भी उपर से थोड़ा हाड है तो इसे हम इसे ये कड रहा है तो 10-12 मिनिट के लिए हमें पास्ता को उबालना है उस 10-12 मिनिट में 2-3 मिनिट आपके टमाटर उबालने के लिए बीते उबालने के बाद गैस बंद कर दीजे और इसे अच्छे से धो लीजे ये ठंडा हो जाएगा इसका जो पकने की प्रॉसेस है कु इस तरीके से टमाटर को उबाल कर और मिर्च को उबाल कर पीसने पर बहुत ही अच्छा कलर आता है जो रैट सॉस बनती है इस पास्ता के लिए और बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है इसका तो आपको इसी तरीके से ब्लांच करना है टमाटरों को और आप क्या करना है इनक कि इस तरीके से प्यूरी बनानी है कि वो उसमें कोई भी चंक्स ना दिखें टमाटर के मुझे अभी थोड़ा सा इसमें दिखा तो मैं इसे दुबारा से फिर से ब्लैंड कर रही हूं तो आप देखे बिल्कुल स्मूध प्यूरी बननी चाहिए इन टमाटर और मिर्च की आप ओली ओल भी ले सकते हैं और रिफाइन ओल भी ले सकते हैं बटर और तेल गरम होने पर मैं इसके अंदर एक मीडियम साइज प्याज ले रही हूं जिसे बहुत बारीक काट लिया है और उसे एक मिनिट तक हम स्टर-फ्राइ करेंगे साथी मैं इसके अंदर एक टेबल आइड कर देती हूं और अब हम इसे लो टू मीडियम यानि कि लो से थोड़ी सी तेज आज पर हम इसे पकाएंगे आज आज आपको इतनी ही सैट करनी है लो से और मीडियम के बीच में अब इसमें तीस्पून मिक्सड हब्स डाल दीजे आधा टीस्पून कुटी हुई काली म पाउडर भी इसमें डाल सकते हैं अब मैं इसमें धनिये की डंठल को बारी काट कर एड कर हूं बहुती अच्छा डेस्ट इसमें देगी रंग भी अच्छा आएगा हरा रंग इसमें अच्छा लगगेगा अब मैं इसमें एक टेबल स्पून भर कर सेजवान सॉस एड कर रहे हूँ आप पास्ता सॉस भी इसमें एड कर सकते हैं अच्छे से आप इसे मिलाईए सुआद अनुसार इसमें नमक डालिए जितना आप नमक पसंद करते हैं उसे अच्छे से मिलाईए और साथ ही इसमें वन फूर्थ एक चोथा ही छोटी चमच आप इसमें चीनी मिलाईए तो ये खटे मीठा तीखा जो टेस्ट है उसे बैलेंस करेगी दो टेबल स्पूर्न भर कर इसमें वेज मेयोनीज डालिए बहुत ही यानि की क्रीमी टेक्स्चर इसका हो जाएगा आज हमारी लोटू मीडियम ही है फ्रेंड्स ये सॉस इतनी बैलेंस बनेगी कि घर पे मेरे बच्चे इसे चटपट इसे खा गए और आए दिन इसके डिमांड करते हैं कि ये वाला पास्ता बनाईए हाफ टीस्पून इसमें चीली फ्लेक्स डाल दीजे साथ ही अपना पास्ता जो बूल बूला हुआ था उसे इसमें एड़ कर दीजे इसे अच्छे से मिलाईए पूरा अच्छे से सॉस इसमें लिपट जाना चाहिए सॉस की क्वाइनटिटी बिल्कुल बैलेंस रहे ना ज्यादा ना कम जो डंठलते धनिया के कटे हुए वो भी इसमें एड़ कर दीजे अब एंड में इसमें अपने पसंद के अनुसार इसमें अंदर कम ज्यादा जो भी यह टोमैटो कैचाप आपा इसमें एड़ कर यह अच्छे से मिला यह रेडी है हमारा गर्मा गर्म पास्ता और इसे अब हम सर्विंग बोल में ट्रांसफर करते हैं बहुत ही टेस्टी और बहुत सौसी क्रीमी यह पास्ता बनता है बच्चों के बड़ों को भी बहुत यह पसंद आता है जटपट बनता है और देखिए तयार है हमारा यह पास्ता एंड में बच्चों के पसंद का यह चीज इसके उपर ग्रेटेट चीज का कसा हुआ चीज इस पे आप डालिए और यह धनिया के डंठल के पीसिज और धनि रखनाद के और बहुत जल्स मिलते और नहीं रसीपी के साथ स्वाधी तियागी के साथ खाना रचकींज में तो दब तक के लिए मुझे जाना होगा जाने के लिए आप रुगों को बै बै कहनाहो गा लापस आने के लिए हैं लब यू वाल बै बाय